Hello friends, फिर से स्वागत है एक नई वीडियो में। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बात करने वाला oppo के मोबाइल में किसी भी जो ऐप्स को है उसे अनइंस्टॉल कैसे कर सकते हैं, Data clear कैसे कर सकते हैं, आज के वीडियो में यही बात करने वाला हूं। तो गाइस, अपना ऐसे करके आप अपना जो यूज़ नहीं करते, जो अनइंस्टॉल नहीं होता है, उस ऐप से आप स्टोरेज बचा सकते हैं अनइंस्टॉल करके, और जो फालतू का जो ऐप्स जो होता है उसको हटा सकते हैं। तो गाइस, आज के वीडियो में यही बात करने वाला हूँ, और स्टोरेज खाली कर सकते हैं, Data clear भी कर सकते हैं, सब कुछ बताऊँगा आपको बैक टू बैक। तो गाइस, इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का ऑप्शन जरूर दबा दीजिएगा, ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बैक टू बैक मिलता रहे। तो सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना होता है। सेटिंग में जाने के बाद आपको सबसे नीचे की तरफ आपको ऑप्शन देखने को मिलता है, जो कि यहाँ पे बहुत सारे एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाता है, जो कि यहाँ पे ऐप मैनेजमेंट में आपको जाएंगे तो यहाँ पे जाएंगे तो आपको जितने भी एप्लीकेशन है वो सारे शो हो जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। अब मान लीजिए कि कोई ऐप आपको अनइंस्टॉल करना है, मान लीजिए पिकार्ट है या फिर कोई और ऐप है, मान लीजिए ये शेयरिट है या फिर गूगल ट्रांसलेट, UC browser या फिर एक्जेंडर। तो मान लीजिए मैं इसको अनइंस्टॉल कर देता हूँ एक्जेंडर को, और यहाँ से अनइंस्टॉल पे क्लिक करेंगे ये अनइंस्टॉल हो जाएगा। तो गाइस, इस तरीके से अनइंस्टॉल कर सकते हैं। अब मान लीजिए कि हमें Data clear करना है तो वो कैसे करेंगे, तो किसी का भी कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे ये एप्लीकेशन है गूगल प्ले, ये गूगल की तरफ से दिया जाता है, और यहाँ से अनइंस्टॉल पे क्लिक करेंगे तो आप इसे जो है Data clear भी हो जाएगा, अनइंस्टॉल यहाँ से हट जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ से जो ऐप्स थे वो हट चुके हैं। तो इसी तरीके से आप जो फालतू के जो ऐप्स है उसको रिमूव कर सकते हैं। अब यहाँ पे गूगल प्ले म्यूज़िक भी आपको देखने को मिल जाता है, गूगल do भी, गूगल do use नहीं करते तो इसको अनइंस्टॉल कर दीजिए। तो इसी तरीके से आप अनइंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ से गायब हो चुका है। अब यहाँ पे बात करते हैं गूगल प्ले म्यूज़िक की, तो अगर ये यूज़ नहीं करते तो इसे भी अनइंस्टॉल कर सकते हैं यहाँ से। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने इसे भी अनइंस्टॉल कर दिया है। तो आप इसी तरीके से आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। ये oppo के मोबाइल में बता रहा हूँ, आप किसी भी डिवाइस में आप कर सकते हैं इसे अनइंस्टॉल। तो गाइस, ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इन सब से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए, मोबाइल से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक की वीडियो बनाता रहता हूं, तो आप मेरे चैनल को फॉलो कर सकते हैं, और हमेशा आपको एक नई जानकारी आपको हर फ़ोन के ऊपर देखने को मिलती रहेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।